Now students question number two लेते हैं। कह रहा है कि Namethephysicalquantitywhichisconsideredto be a measure of quantity of motion of a body. Okay, अब देखिए measure of quantity of motion, अब ये quantity of motion phrase है एक तरीके का, इसको सबसे पहले न्यूटन ने यूज किया था, ठीक है। quantity of motion, देखो क्वांटिटी, इसका आंसर तो आप याद कर लोगे, मोमेंटम थोड़ा सा समझ भी लीजिए। quantity of motion से ये बताना चाहते हैं, ध्यान से सुनिए, मोमेंटम का फॉर्मूला तो आपको पता है, ठीक है ना। मोमेंटम का फॉर्मूला भी हमने क्वेश्चन नंबर वन में डिस्कस किया, P is equals to M into V। इसको थोड़ा समझ लेते हैं quantity of motion को, ध्यान से एक एग्जाम्पल से, छोटे से एग्जाम्पल से। मान लीजिए बच्चों कोई बॉल है, ओके, और ये बॉल का मास अभी बहुत कम है, ठीक है, कोई छोटी सी बॉल है और इसका मास है लेट से अभी मान लो, जस्ट एग्जाम्पल के लिए मैं आपको बता रहा हूँ वन, वन यूनिट, ओके। अब मैं मास का यूनिट किलोग्राम नहीं ले रहा हूँ क्योंकि वन किलोग्राम की बॉल नहीं होती है, ठीक है, वन यूनिट की बॉल है, आप समझ जाओ, बॉल है, उसकी क्वांटिटी ऑफ मास कितना वन यूनिट है, समझाने के लिए बता रहा हूँ, ठीक। अब देखिए मान लीजिए कि इसकी बॉल तो ये छोटी सी है, ठीक, मास इसका बहुत कम है, मान लो वन यूनिट होगा कुछ, वन ग्राम, वन ग्राम होगा कुछ, ठीक है, वन ग्राम तो बहुत ही छोटा हो जाएगा, ठीक है, <laughs> चलो टेन ग्राम ले लो, कोई बात नहीं है, ठीक है, चलो टेन ग्राम ले लो, ओके, अब ठीक है। अब सुनो, यहाँ पर अगर इसको आप वेलोसिटी दोगे कितनी, मास तो बहुत कम है, ठीक, अब इसको मैंने आपको ऐसे फेंक के मारा, ऐसे, ठीक, तो जब ऐसे आपको मैं फेंक के ऐसे मारूँगा इसको, अगर मैं धीरे से फेंकता हूँ, धीरे से का मतलब है वेलोसिटी लेस है, ये धीरे से फेंका तो वेलोसिटी लेस है, तो आपको चोट नहीं लगेगी, यानी कि आपके ऊपर ये बॉडी फोर्स नहीं लगा पाएगी ना, इसका quantity of motion ज़्यादा अच्छा नहीं है, समझो जरा बात को, इसका quantity of motion ज़्यादा अच्छा नहीं है। वेलोसिटी मान लो दी मैंने आपको वन मीटर पर सेकेंड की, ओके, तो मास को आप चाहो तो किलोग्राम में चेंज कर लो पहले, ठीक, किलोग्राम में कितना हो जाएगा, टेन डिवाइडेड बाय थाउजेंड कर लोगे तो ग्राम आ जाएगा किसमें, किलोग्राम में, ठीक है ना। ग्राम को किलोग्राम में कैसे चेंज करते हैं, थाउजेंड से डिवाइड करके, ये कैंसिल हो जाएगा, यहाँ से आ जाएगा zero point zero one kilogram. Okay students, अब यहाँ से अगर आप मास इंटू वेलोसिटी निकालोगे, यानी कि इसका मोमेंटम निकालोगे, P is equals to M into V, okay, ये देखिए तो कितना आ जाएगा यहाँ से, zero point zero one kilogram into velocity कितनी है, one, one into zero point zero one, zero point zero one kilogram metre per second. तो आप बोलोगे इसका मोमेंटम कितना है, zero point zero one kilogram metre per second, ठीक है, इसका quantity of motion ज़्यादा अच्छा नहीं है। अब इसी बॉल को ध्यान से चेक करो, बॉल वही है आपकी, मास कितना है इसका, जीरो पॉइंट कितना था, zero point zero one kilogram है ना, यानी कि टेन ग्राम, ओके। तो मास आपका वही है, मास नहीं चेंज हुआ है, zero point zero one kilogram ही आपका मास है, लेकिन वेलोसिटी मैंने कर दी इस बार फास्ट, तेज फेंक के मार रहा हूँ, ज़्यादा फोर्स लगा के फेंका, ये ऐसा, तो आपको चोट लग सकती है, ठीक है। मान लो मैंने इसकी वेलोसिटी ले ली ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड। ये लीजिए, बहुत तेज़ी से फेंका मैंने। अब देख लो यहाँ पे पी की वैल्यू निकालो, P is equals to M into V कितना हो जाएगा, एम कितना है zero point zero one into V कितना है ट्वेंटी। ओके, यहाँ से पॉइंट हटाओगे हंड्रेड, ट्वेंटी वन ज़ा ट्वेंटी, ट्वेंटी फाइव ज़ा, ठीक, one upon five, one upon five कितना हो जाएगा आपका, सॉल्व कर लीजिए, one divided by five, five zero ज़ा जीरो, वन डेसिमल लगाएंगे, जीरो बढ़ाएंगे, फाइव टू ज़ा टेन। जस्ट मैं आपको बस बताना चाहता हूँ, ध्यान से चेक करो कितना आ रहा है, zero point two kilogram metre per second, kilogram metre per second, ठीक। बस मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, यहाँ देखिए नंबर बड़ा आ रहा है, zero point two, zero point zero one से बड़ा है। आपको चोट भी लगी, यानी कि हम इस केस में बोलेंगे quantity of motion क्या है, ज़्यादा है। अब देखा आपने यहाँ पे quantity of motion depend कर रहा है किसके ऊपर, वेलोसिटी के ऊपर। मास तो वही है, जैसे ही आपने वेलोसिटी बढ़ा दी आपका quantity of motion बढ़ गया, यानी कि आपका मोमेंटम बढ़ गया, ठीक। यानी कि मोमेंटम किसके ऊपर डिपेंड करता है, वेलोसिटी के ऊपर, नंबर वन। दूसरा एग्जांपल आप देख सकते हो, दूसरे एग्जांपल में हमने क्या किया, वेलोसिटी फिक्स कर दिया। अभी हमने मास फिक्स किया था, वेलोसिटी चेंज कर रहे थे। दूसरे एग्जांपल में देखिए हमने क्या किया, यहाँ पर हम मास चेंज करेंगे, वेलोसिटी फिक्स रखेंगे। मान लो ये वन किलोग्राम का हमने एक ऑब्जेक्ट लिया, ठीक, यहाँ पे मास कितना है, एम की वैल्यू कितनी, वन किलोग्राम, और इसको हमने फेंका वन मीटर पर सेकेंड से, ठीक। सो ये जाके सामने किसी दीवार पर टकराती है और दीवार के ऊपर चोट करती है, मान लो, ठीक है, बहुत आसान भाषा में आपको बता रहा हूँ। तो मोमेंटम अगर हम निकालेंगे एम इंटू we कितना हो जाएगा, एम कितना है वन, we कितना है वन। अब किलोग्राम में जानबूझ के ले लिया इस बार, ठीक है ना, तो one into one, one kilogram metre per second आ जाएगा। कितना आ जाएगा, one kilogram metre per second आ जाएगा। वन इंटू वन, वन होता है, ओके, और वन किलोग्राम मीटर पर सेकेंड आ गया है, ठीक। अब यहाँ पे सेकंड केस देखिए, वेलोसिटी तो हमने फिक्स रखी, वन मीटर पर सेकेंड से ही फेंक रहे हैं सामने, लेकिन ये बॉल हो, बॉल या जो भी ऑब्जेक्ट है अब उससे मतलब नहीं है, ये हो गया यहाँ पे मान लो फोर किलोग्राम का, ठीक। अब अगर आप पी की वैल्यू निकालोगे कितना आएगा, एम इंटू वी, एम कितना है फोर और वी कितना है इस बार वन, तो वेलोसिटी हमने नहीं चेंज करी, four into one four kilogram metre per second. थोड़ा आपको फील आ रहा होगा, ये जो बड़ी वाली बॉडी अगर उतनी ही वेलोसिटी से हम फेंके हैं सामने तो दीवार पे ज़्यादा चोट करेगी, ठीक। यानी कि यहाँ पर हम बोलेंगे quantity of motion ज़्यादा है। तो देखा आपने इस बार हमने क्या किया, वेलोसिटी को फिक्स कर लिया, यहाँ भी velocity one metre per second है, यहाँ भी velocity one metre per second है, मास यहाँ पे बढ़ा दिया हमने, ठीक। तो जब आप मास बढ़ा दोगे तो quantity of motion बढ़ गया, यानी कि कोई तो ऐसी physical quantity है जो कि quantity of motion को बताती है कि ऑब्जेक्ट जाएगा तो सामने कितनी तेजी से चोट करेगा, ऐसे सोचो आप। और वो physical quantity का नाम क्या रखा गया, मोमेंटम रखा गया, जो कि दो चीज़ों पे डिपेंड, दो, दो चीज़ों का मतलब है दो फिजिकल क्वांटिटीज पे डिपेंड करती है, मास पे और वेलोसिटी पे। यदि आपने मास फिक्स रखा, वेलोसिटी बढ़ा दी, तब भी ये quantity of motion बढ़ जाएगा, यानी कि मोमेंटम बढ़ जाएगा। और यदि आपने वेल-, यदि आपने मास फिक्स रखा, ये वाले केस में देखिए मास टेन ग्राम, उधर भी कितना था टेन ग्राम का मतलब zero point one kilogram, zero point one kilogram. यदि आपने मास फिक्स कर दिया और वेलोसिटी आप वेरी कर रहे हो ठीक, जब आप वेलोसिटी बढ़ा दोगे तो आपको ज़्यादा मोमेंटम मिलेगा, यानी कि quantity of motion क्या हो जाएगा, ज़्यादा हो जाएगा ऑब्जेक्ट का, समझ गए। यानी कि कोई physical quantity ऐसी है जो क्या बताती है, quantity of motion को बताती है, और वो physical quantity का नाम क्या है, मोमेंटम। वो दो फिजिकल क्वांटिटीज पे डिपेंड करती है, P is directly proportional to mass as well as P is directly proportional to velocity। मतलब वेलोसिटी बढ़ा दोगे तब भी मोमेंटम बढ़ेगा, मास बढ़ाओगे तब भी मोमेंटम बढ़ जाएगा। ओके स्टूडेंट्स, तो ध्यान रखिएगा, इसलिए बोला जाता है कि momentum is equal to mass into velocity. ठीक, ओके, यहीं पे इसको स्टॉप करते हैं, डिटेल करने में तो बहुत डिटेल किया जा सकता है। चलिए, तो इन्होंने हमसे बोला था Namethephysicalquantitywhichisconsideredto be the measure of the quantity of motion. ठीक, सो quantity of motion को हम बताते हैं किससे, एक physical quantity जिसका नाम क्या है, मोमेंटम है। तो momentum is the physical quantity which is considered to be a measure of the quantity of motion of a body. Okay students, note कर लीजिए।